Hello students, आज हम गैल्सवर्दी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, एमसीक्यूज़ देखेंगे John Galsworthy पर। इसके पहले हमने John Galsworthy का इंट्रोडक्शन देख लिया था। एक वीडियो मेरी इंट्रोडक्शन की है गैल्सवर्दी की, अगर आपने अभी नहीं देखा है तो आप लोग जाके ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। गैल्सवर्दी के इंट्रोडक्शन की भी वीडियो है, उनके कुछ कोट्स की भी है वीडियो, तो आप लोग ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट कर लीजिएगा। आज हम गैल्सवर्दी के एमसीक्यूज़ देखेंगे, जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं, एग्ज़ाम के लिए बहुत फ्रूटफुल हैं। Okay students, let's begin. One minute. First question है, Galsworthy met him 1893 and formed a life long friendship with him, identify him. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि अठारह सौ तिरानवे में गैल्सवर्दी उनसे मिले थे और उन्होंने और उनसे एक लंबी एक लॉन्ग फ्रेंडशिप उनसे हो गई थी। यहाँ पे यहाँ पे जो हिम है किसकी बात कर रहे हैं, किससे वह अठारह सौ तिरानवे में मिले थे और जिनसे उनकी एक लॉन्ग फ्रेंडशिप हो गई थी। सो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, A is correct here, Joseph Conrad. तो जोसेफ कॉनराड से वो अठारह सौ तिरानवे में मिले थे और जिससे उसके बाद से इनकी दोस्ती हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first volume of Galsworthy entitled From the Four Winds appeared in 1897 under the pseudonym. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि गैल्सवर्दी का जो फर्स्ट वॉल्यूम था, वॉल्यूम आया था फ्रॉम the four winds, इसका जो एंटाइटल ये अपीयर कब हुआ था, अठारह सौ सत्तानवे में हुआ था। और ये किसके अंडर आया था, मतलब टाइटल पे किसका नाम था, John Galsworthy का नाम था या उनका स्यूडोनिम था, क्या था स्यूडोनिम उनका। तो गैल्सवर्दी जब स्टार्टिंग के उनके जो अर्ली प्लेज हैं जब वो लिखते थे ना, तो वो अपने रियल नेम से नहीं लिखते थे। जैसे टाइटल पे अगर उनकी कोई भी बुक पब्लिश होती थी, उनका कोई भी वर्क पब्लिश होता था, तो टाइटल पे उनका नाम नहीं रहता था, जैन John Galsworthy नाम नहीं रहता था। उन्होंने एक पेन नेम रखा था जिसको स्यूडोनिम भी कहा जाता है, एक उपनाम उन्होंने रखा था, क्या नाम था, जॉन सिन जॉन। ओके, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जॉन सिन जॉन। तो उनके जो अर्ली प्लेज हैं जब भी वो पब्लिश होते थे, अपीयर होते थे, तो उन पे टाइटल किसका रहता था, उनका स्यूडोनिम था जॉन सिन जॉन, उनके रियल नेम से नहीं आया था। उनके रियल नेम से कब आया उनका प्ले, जब 1904 में आइलैंड फेरिसीज इनका एक नॉवल है आया 1904 में, तब जाके इन्होंने अपने स्यूडोनिम को ड्रॉप कर दिया। और इन ये जो 1904 में इनका नॉवेल पब्लिश हुआ था ये इनके रियल नेम से आया था। टाइटल पे किसका नाम था, John Galsworthy का नाम था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Galsworthy's first novel was published in 1898, which novel. तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि गैल्सवर्दी का फर्स्ट नॉवेल कौन है जो अठारह सौ अट्ठानवे में पब्लिश हुआ था। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, जोसेलिन। इनका पहला ऐसा नॉवेल था जो अठारह सौ अट्ठानवे में पब्लिश हुआ था, Jocelyn. Next, I read in various chamber, practised almost not at all and disliked my profession thoroughly. Who said? ऐसा किसने कहा था? I read in various chamber, practised almost not at all and disliked my profession thoroughly. तो यहाँ पे किसका है ये कोटेशन? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा हो जाएगा John Galsworthy का है। Okay, next, burn it and you will oblige me, मतलब इसे जला दो और तुम्हारा मुझ पर एहसान होगा। About which does Galsworthy talk here? यहाँ पे किस प्ले की, किस वर्क के बारे में वो बात कर रहे हैं कि इसे जला दो और तुम्हारा मुझ पर एहसान होगा। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? A is correct here, From the Four Winds. ये कब आया था? अठारह सौ सत्तानवे में। इनकी एक शॉर्ट स्टोरीज है ये। अठारह सौ सत्तानवे में ये जब आया था तो ये पब्लिश जब हुआ तो इनका वर्क ये फेमस नहीं हुआ, जिसके कारण इन्होंने गुस्से में ही बोला कि burn it and you will oblige me, कि इसे जला दो, मतलब ये फेमस नहीं हुआ था इनका वर्क, इसलिए। Okay, the first work that earn Galsworthy was the novel Identify It. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि पहला वर्क, वो, वो कौन सा पहला वर्क है जिससे गॉल्सवर्दी ने अर्न किया, कौन सा नॉवेल है तो जिससे उन्होंने अर्न किया, पहला नॉवेल है द आइलैंड फेरेसीज। यही द आइलैंड फेरेसीज इनका कब आया था? 1904 में। 1904 में दो इवेंट होते हैं, इंसिडेंट होते हैं। पहला होता है कि आइलैंड फेरेसीज पब्लिश होता है 1904 में। दूसरा, इससे क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, पहला है आइलैंड फेरेसीज 1904 में आता है। दूसरा 1904 में ये पहला ऐसा नॉवेल है गैल्सवर्दी ने अपने स्यूडोनिम को ड्रॉप कर दिया था, अपने इनके रियल नेम से आया था। तीसरा क्या है, 1904 में इनकी फादर की डेथ होती है। ओके, नेक्स्ट, और यहाँ पे ये भी क्वेश्चन बन जा रहा है कि इनका पहला वर्क ऐसा है जिसे गॉल्सवर्दी ने अर्न किया था। Okay, next, the Island Pharisees holds up a picture of the wealthy class ruling. तो आइलैंड फेरेसीज क्या करता है, एक वेल्दी क्लास, एक वेल्दी क्लास के जो उच्च वर्ग के लोगों के पिक्चर को दर्शाता है, होल्ड्स अप करता है, क्या करने के लिए, किस पे रूल करने के लिए। करेक्ट आंसर यहाँ पे ये हो जाएगा, over the poor class and fattening on them, मतलब गरीब वर्ग के लोगों पर रूल करने के लिए। Next, the first play that made Galsworthy famous as a playwright is. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि पहला प्ले कौन है, पहला प्ले कौन सा है गैल्सवर्दी जिससे वो एक फेमस प्ले राइट बन गए, वो एक फेमस प्ले राइट के रूप में जानने लगे। तो पहला प्ले इनका द सिल्वर बॉक्स है, जो कब आया था, 1906 में इनका ये प्ले आया था। और ये फर्स्ट प्ले ऐसा है, ये बहुत फेमस हो गया था, जिससे गैल्सवर्दी को एज ए प्ले राइट लोग जानने लगे।
Next question, Galsworthy's reputation was, uh, sorry, Galsworthy reputation as a novelist was established by. So यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे कह रहा है कि गैल्सवर्दी का जो रेपुटेशन है वो एज ए नॉवेलिस्ट कब इस्टेब्लिश हुआ था, किसके द्वारा हुआ था। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे द फोरसाइट सागा हो जाएगा। जब फोरसाइट सागा जब इनका आया था तब ये एज ए नॉवेलिस्ट इनकी रेपुटेशन और बढ़ गई थी। Next, The Forsyte Saga includes The Man of Property 1906, In Chancery 1920, Too Late 1921 and two interludes. Find the interludes. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि इनका जो फोरसाइट सागा है एक ट्रायोलॉजी है। ट्रायोलॉजी में क्या होता है, इसमें इन्होंने क्या किया है, ट्रायोलॉजी में तीन नॉवेल रखा है और दो इंटरल्यूड रखा है, और तीन नॉवेल दो इंटरल्यूड को एक में ही करके एक ट्रायोलॉजी बनती है। ट्रायोलॉजी का नाम क्या रख दिया गया है, द फोरसाइट सागा। ओके, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि यहाँ पे तीनों नॉवेल तो है, यहाँ पे, यहाँ पे आपका द मैन ऑफ प्रॉपर्टी जो कब आया था 1906 में, इन चांसरी 1920 में आया था, टू लेट 1921 में आया था। अब इनका दो इंटरल्यूड्स कौन सा है वो फाइंड आउट करना है। सो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, Indian Summer of a Forsyte Tales and Awakening. एक ये है और एक अवेकनिंग है। Okay, next, which play of Galsworthy deals with the inadequacy of the administration of justice and the attitude of different types of people towards an escaped prisoner. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि गैल्सवर्दी का कौन सा प्ले है जो न्याय के प्रशासन की अपर्याप्तता और एक स्केप्ड प्रिजनर मतलब एक भगोड़े कैदी के प्रति विभिन्न प्रकार के लोगों के रवैये से संबंधित है, ऐसा कौन सा प्ले है जो क्या कर रहा है। यहाँ पे पूछ रहा है कि गैल्सवर्दी का कौन सा ऐसा प्ले संबंधित है, डील करता है न्याय के, यहाँ पे पूछ रहा है न्याय के प्रशासन की अपर्याप्तता और एक एस्केप्ड प्रिजनर के प्रति विभिन्न प्रकार के लोगों के रवैये से संबंधित कौन सा ऐसा प्ले है। तो यहाँ पे एस्केप्ड प्रिजनर, एस्केप तो आ ही गया है, सो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एस्केप हो जाएगा। ओके, तो इस टाइप के जो क्वेश्चन हैं गैल्सवर्दी के वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन इनके बनते हैं। इनके प्ले की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है कि इनका प्ले किससे डील करता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है गैल्सवर्दी के बारे में। गैल्सवर्दी के बारे में बस इतना ही ज़्यादा अगर क्वेश्चन आते हैं तो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या होते हैं कि कौन सा प्ले उनका इसमें से गैल्सवर्दी ने लिखा है और उनका कौन सा प्ले किससे डील करता है। तो बहुत कन्फ्यूज़न होती है इनके प्ले में। ओके, तो इस चीज़ को अच्छे से आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा thoroughly. Which play analysis the impact of a modern publicity on private domestic tragedy. ये मैंने कम्युनिटी में पूछा भी था और अच्छे खासे रिस्पॉन्स भी आए थे। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि कौन सा प्ले निजी घरेलू ट्रेजेडी पर आधुनिक प्रचार के प्रभाव का विश्लेषण करता है, एनालिसिस करता है, कौन सा प्ले है। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, दस सौ। क्या हो जाएगा, दस सौ। Okay, Okay, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? The show. The show कब आया था? ये भी गैल्सवर्दी का प्ले है, ऑब्वियसली हम गैल्सवर्दी कर रहे हैं तो गैल्सवर्दी 1925 में आया था। ओके, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे द शो हो जाएगा। स्केप कब आया था? 1926 में आया था। ओके ओके नेक्स्ट, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर दस हो जाएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। Which play contrast the fates of the various stories in a hotel. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि कौन सा प्ले है, कौन सा प्ले एक होटल में विभिन्न मंजिलों के भाग्य के विपरीत है। सो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? The roof. Okay, the roof कब आया था? 1929 में। Next, literature is its own reward. ये किसने कहा है? लिटरेचर इज इट्स ओन मतलब जो साहित्य है वो अपने आप में ही एक रिवार्ड है, तो गैल्सवर्दी ने कहा है। कब कहा है इन्होंने? John Galsworthy ने कब कहा है? जब उन्हें नाइटहुड, जब उन्होंने नाइटहुड की उपाधि को क्या कर दिया था? रिफ्यूज़ कर दिया था। रिफ्यूज़ करते हुए उन्होंने ये बात कही थी, literature is its own reward. Okay, साहित्य अपने आप में ही एक इनाम है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, The year in which Galsworthy's father died was also the year of the publication of the Island Fairies. Find it, find out the year. अभी हमने बताया, अभी मैंने बताया कि 1904 में इनके फादर की डेथ होती है। 1904 में इनका एक नॉवल पब्लिश होता है द आइलैंड फेरिसीज, जो कि इनके रियल नेम से पब्लिश होता है, और इन्होंने 1904 में अपने स्यूडोनिम को ड्रॉप कर दिया था। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा 1904 में। यही पूछा है कि गैल्सवर्दी के फादर की डेथ कौन से ईयर में होती है और कौन से ईयर में द आइलैंड फेरिसीज की पब्लिकेशन होती है, तो 1904 में। Okay, next, a turning point in the life of Galsworthy came in with the publication of. तो किसकी पब्लिकेशन से गैल्सवर्दी के लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आता है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा गैल्सवर्दी, सॉरी, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, द मैन ऑफ प्रॉपर्टी। ये कब आया था? 1906 में। अच्छा, 1906 में इनका एक प्ले भी आया था, क्या आया था? द सिल्वर बॉक्स, ये नॉवेल है। Next question, what did Galsworthy became in 1921? तो 1921 में गैल्सवर्दी को क्या बना, क्या बनाया गया? तो क्या बनाया गया? यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, president of the P E N club London. तो उन्हें 1921 में पी ई एन का प्रेसिडेंट बनाया गया पहली बार। Next, what was the, sorry, what was conferred upon Galsworthy in 1929? 1929 में गैल्सवर्दी को क्या बनाया गया था? तो उन्हें क्या मिला था 1929 में? ऑर्डर ऑफ मेरिट मिला था। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि 1918 में 1918 में इन्हें क्या मिलता है? नाइटहुड की उपाधि मिलती है। कहीं कहीं आपको 17 मिलता है, बट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा 18। 1918 में उनको नाइटहुड की उपाधि मिलती है। उसके बाद, उसके बाद क्या आता है? 1921 में इनको पीईएन क्लब, क्लब का प्रेसिडेंट बनाया जाता है। 1929 में इनको ऑर्डर ऑफ मेरिट मिलता है। उसके बाद 1932 में इनको क्या मिलता है? नोबेल प्राइज़ मिलता है। 1933 में इनकी डेथ हो जाती है। Okay, next, first play of Galsworthy is, तो फर्स्ट प्ले कौन सा है? द सिल्वर बॉक्स है। ये कब आया था? 1906 में आया था। Okay, next, which play, which play of Galsworthy has the theme of the problem of unjust, unfair and partial treatment me-, uh, meted out to the poor by the law governing the society? It clear-, it clearly shows that there are two laws, two laws, one is meant for the rich and another for the poor. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि गैल्सवर्दी का किस प्ले में समाज को नियंत्रित करने वाले कानून द्वारा गरीबों के साथ अन्यायपूर्ण, अनुचित और आंशिक व्यवहार की समस्या का विषय है। और ये स्पष्ट रूप से दर्शाता है, उसमें दिखाता है कि दो कानून है, एक अमीरों के लिए और दूसरा गरीबों के लिए। ऐसे किस प्ले में दिखाया गया है? सो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? द सिल्वर बॉक्स में दिखाया गया है। तो सिल्वर बॉक्स में दिखाया गया है। सिल्वर बॉक्स में क्या होता है कि जैक बार्थविक और जिम जोन्स ये दोनों ही स्टील करते हैं। क्या चुराते हैं? जैक बार्थविक क्या चुराता है? एक वुमेन का स्काई ब्लू रेटिक्यूल चुराता है, और वहीं पे जिम जोन्स जो वो एक सिगरेट चुराता है, मतलब सिगरेट का बॉक्स चुराता है। ओके, लेकिन बट क्या होता है, एक सिल्वर सिगरेट बॉक्स चुराता है, बट क्या होता है कि वहाँ पे जैक बार्थविक बच जाता है और जिम जॉन्स को सजा हो जाती है, क्योंकि जैक बार्थविक क्या होता है, वो एक रिच फैमिली से होता है और जिम जॉन्स क्या होता है, एक पुअर फैमिली का होता है। इसलिए क्योंकि वो एक क्या होता है, जिम जॉन्स एक अन-, अनएम्प्लॉयड लोफर होता है। ओके, इसीलिए तो यहाँ पे बताया गया है कि रिच के लिए अलग कानून है और, अ, जो पुअर हैं उनके लिए अलग कानून है। ओके, जैक बार्थविक क्या होता है, जैक बार्थविक रहता है क्या है कि वो किसका सन रहता है, एक wealthy liberal member of parliament का सन रहता है। वहीं जिम जॉन्स क्या रहता है, एक अनएम्प्लॉयड लोफर होता है। इसी वजह से उसको सज़ा मिल जाती है और जैक बार्थविक को सज़ा नहीं मिलती, जो कि दोनों ही सेम ही जो क्राइम किए रहते हैं दोनों सेम ही, दोनों ही चुराने का काम करते हैं, बस सामान अलग रहता है। Next, Strife deals with the conflict between, तो स्ट्राइफ किसके साथ डील करता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा सी हो जाएगा, the capitalist and the labourers. Strife कब आया था? 1909 में आया था। ये 3 एक्ट प्ले है गैल्सवर्दी का। Next, Jack Barthwick appears in, तो किसमें अपीयर है Jack Barthwick? The silver box में है। पुअर जोन्स किसमें अपीयर है? तो ये भी सिल्वर बॉक्स में है। यही दोनों की स्टोरी अभी हमने बताया कि जैक बार्थविक भी चुराता है, एक लेडी का पर्स चुराता है, एक रेटिकुल चुराता है, वहीं पुअर जोन्स क्या करता है, एक सिल्वर सिगरेट बॉक्स चुराता है। Okay, next, In Strife the strike takes plate, place at, तो स्ट्राइफ में जो स्ट्राइक होता है वो कहाँ होता है? सो, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, Trenartha tin plate works. Next, who is the leader of the labourers in Strife? Strife में जो लेबर हैं, जो मजदूर हैं, उनके लीडर कौन है? तो डेविड रॉबर्ट्स हैं। Next, in this play there is conflict between the old established aristocracy and the loud uncultured new rich manufacturing class of London society. Hellcrest and Hornblower represent aristocracy and poverty respectively. Which play is it? तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि किस नाटक में, सॉरी, इस ना, मतलब इस नाटक में, इस प्ले में पुराने स्थापित अभिजात वर्ग, यहाँ पे अभिजात वर्ग को क्या बोला है, अरिस्टोक्रेसी को बोला है कि अभिजात वर्ग और लंदन समाज के जोरदार असंस्कृत नए समृद्ध विनिर्माण वर्ग के बीच संघर्ष है। मतलब इस प्ले में क्या दिखाता है, किसके बीच कंट्रोवर्सी है, किसके बीच कॉन्फ्लिक्ट है, एक स्टेब्लिश अरिस्टोक्रेसी और एक लंदन के, एक लंदन समाज के जोरदार अनकल्चर्ड एक रिच मैन, एक रिच मैन के बीच क्या है, कॉन्फ्लिक्ट है। क्या है, हेलक्रिस्ट एंड हॉर्नब्लोअर अभिजात यहाँ पे represent aristocracy and poverty respectively. यहाँ पे जो हेलक्रिस्ट है और हॉर्न ब्लोअर है, इन-, ये क्या करते हैं, अरिस्टोक्रेसी यानी कि अभिजात वर्ग और गरीबी का रिप्रेजेंट करते हैं, गरीबी के बारे में। कौन सा प्ले है ये, किस में बात करता है, किस में हेलक्रिस्ट और हॉर्न ब्लोअर है। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, the skin game. Skin game कब आया था, 1920 में आया था। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, यहाँ पे ये इस प्ले का है, तो आपका हेलक्रिस्ट एंड हॉर्न ब्लोअर, अगर इस प्ले से क्वेश्चन आ गए हैं तो हेलक्रिस्ट हॉर्न ब्लो-, हॉर्न ब्लोअर से यहाँ पे ज़रूर आएगा। इसमें क्या होता है कि स्टेब्लिश अरिस्टोक्रेसी की बात होती है और एक manufacturing class of London society की बात होती है, उनके बीच कॉन्फ्लिक्ट होता है। Next, Falder appears in, Falder किस में अपीयर होता है, तो फाल्डर आपका जस्टिस में होता है। जस्टिस कब आया है, 1910 में आया है गैल्सवर्दी का। Okay, next, who suffer solitary confinement in Justice. तो जस्टिस में जो कौन सफ़र करता है अकेलापन, अकेला मतलब जेल में कौन काटता है अकेलापन, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट कौन होता है, सो यहाँ पे फाल्डर है। Okay, next, it is a powerful social tragedy, it satires the contemporary English system of law and judiciary. Its hero suffers from the bitter punishment of solitary confinement, find it out. तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि it is a powerful social tragedy, ये एक पावरफुल सोशल ट्रेजेडी है। It satires the contemporary English system of law and judiciary. मतलब ये सटायर करता है, ये व्यंग करता है कानून और न्यायपालिका के समकालीन अंग्रेजी प्रणाली को। Its hero suffers from the bitter punishment of solitary confinement. इसका जो नायक है, इसका जो हीरो है, वो एकांत कारावास की कड़वी सजा भुगतता है। क्या है इसमें? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जस्टिस हो जाएगा। Okay, next, the growth of an adolescent girl through emotional conflict into a lover and a woman is the theme of. ये किसकी थीम है? यहाँ पे क्या कर रहा है कि एक किशोर लड़की का एक प्रेमी और एक महिला में भावात्मक संघर्ष के माध्यम से विकास का विषय है। मतलब एक किशोर लड़की है और उसका प्रेमी और एक महिला में क्या होता है, इमोशनल कॉन्फ्लिक्ट होता है। तो ये किस प्ले में है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा डी हो जाएगा, जॉय में है। किसमें है? जॉय में। जॉय कब आया था? 1909 में आया था। तो जॉय कब आया था? सॉरी, 1907 में आया था। Okay, next, the class conscious prejudice of an English of, of an old English baronet family against the marriage between the eldest son of the family and the serving maid is the theme of. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो क्लास है conscious prejudice of an old English baronet family, मतलब एक ओल्ड इंग्लिश बैरोनेट फैमिली है और वो अगेंस्ट है the marriage between the eldest son of the family, मतलब उस परिवार का जो एल्डेस्ट सन है और उसकी शादी सर्विंग मेड, एक मेड से शादी करना चाह रहा है वो, उस बीच उस मतलब दोनों के बीच में शादी, जो एल्डेस्ट सन है फैमिली का जो सबसे बड़ा बेटा है और उसमें जो नौकरानी है उनके बीच शादी के लिए, लेकिन ये जो ओल्ड इंग्लिश बैरोनेट फैमिली है ये इसके खिलाफ है। क्यों खिलाफ है? क्योंकि ये इनका जो क्लास प्रिजुडाइज के कारण ये खिलाफ है। तो मतलब ये किस प्ले का थीम है इसमें? जो परिवार के सबसे बड़े बेटे और जो नौकरानी के बीच जो मैरिज के खिलाफ एक पुराने अंग्रेजी बैरोनेट परिवार के वर्ग सचेत पूर्वाग्रह है, ये किसका थीम है, किस प्ले का थीम है? यहाँ पे एल्डेस्ट सन, एल्डेस्ट सन की बात हुई है, सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा eldest, sorry eldest son. Okay, तो यहाँ पे हम कैसे इसको पहचानेंगे कि ये किस प्ले से है, तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एल्डेस्ट सन ऑफ फैमिली और सर्विंग मैड के बीच में शादी, मतलब ये जो एल्डेस्ट सन है वो एक नौकरानी से शादी करना चाहता है, बट क्या होता है कि उसकी जो फैमिली है बैरोनेट फैमिली वो इसके खिलाफ है। तो ये इस प्ले की थीम है। Okay, next, The heroes of Mr. Galsworthy's dramas are the unseen fates of modern existence against which we poor mortals can but pitifully cry out in a moment of des- desperation and horror. Whose comment is this? ये किसका कमेंट है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ओके, एलार्डिस निकोल का कमेंट है ये। Next, In the play Joy a girl who is senior by three year loves Joy of seventeen name the girl. तो यहाँ पे क्या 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 कहा जा रहा है कि जॉय प्ले में एक लड़की जो तीन साल बड़ी है, सत्रह साल की जॉय से प्यार करती है, तो कौन है, उसका नाम क्या है? तो डिक मार्टिन है। ओके, उसका नाम क्या है? डिक मार्टिन। जॉय कब आया था? 1907 में। Next, colonel Hope appears in, तो ये किस में अपीयर होता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, जॉय में। Next, John Builder is an unimaginative hot tempered man, in which play does he appear? किस प्ले में है? मतलब जॉन बिल्डर क्या है? एक अनइमेजिनेटिव हॉट टेम्पर्ड मैन है, ये किस प्ले में अपीयर होता है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, अ फैमिली मैन में होता है। ओके, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए। अ फैमिली मैन कब आता है? ये प्ले कब आया है इनका? 1921 में आया है, 1921 में आया है। Next, in the play the silver box Jack Barthwick steals a woman's sky blue velvet silk purse while John steals. तो सिल्वर बॉक्स में जैक बार्थविक क्या चुराता है? एक वुमेन का sky blue velvet silk purse चुराता है, वहीं जॉन क्या चुराता है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा, अ सिल्वर सिगरेट बॉक्स चुराता है। Next, who is the police inspector in the silver box? Silver box में पुलिस इंस्पेक्टर कौन है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा ए हो जाएगा, Snow. Next, Welwyn is an artist in the play. तो वेलविन किस प्ले में एक आर्टिस्ट है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, द पिजन। पिजन कब आया था? पिजन भी आपका 1921 में आया था। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, why don't you recognise once, मतलब आप एक बार और सभी के लिए क्यों नहीं पहचानते हो? एंड फॉर ऑल, मतलब आप एक बार और सभी के लिए क्यों नहीं पहचानते हो? That these people are men like yourselves, कि ये लोग आपके जैसे पुरुष हैं। And want what what's good for them just as you want what's good for you, और चाहते हैं कि आप उनके लिए, और चाहते हैं कि उनके लिए क्या अच्छा है, आप जैसा आप चाहते हैं। ओके, आगे क्या कह रहे हैं? What's good for you bitterly your motor cars and champagne, जैसा आप चाहते हैं, आपके लिए क्या अच्छा है। बिटरली उन्होंने बोला है, बिटरली बहुत कटुता से उन्होंने बोला है। Your motor cars and champagne, तुम्हारी मोटर कार और champagne. Eight course dinners. Who speaks these lines, ये लाइनें कौन कहता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा डी हो जाएगा, हार्नेस कहती है स्ट्राइफ में। Okay, next, Ye may break the body but ye can not break the spirit, get back to London and men have nothing for ye. ये यहाँ पे मतलब यू की बात किया है कि यहाँ पे कह रहा है you may break the body, तुम शरीर को तोड़ सकते हो, but you can not break the spirit, लेकिन तुम आत्मा को नहीं तोड़ सकते। Get back to London and men have nothing for you, मतलब लंदन वापस जाओ, पुरुषों के पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं है। ऐसा कौन कहता है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा ए हो जाएगा। स्ट्राइफ में रॉबर्ट ही कहता है। जब स्ट्राइक होता है, जब लोग स्ट्राइक किए रहते हैं तो वहाँ पे ये सारी बातें चित होती हैं। ओके, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, maybe your God up in London has no time to listen to the working man. London में आपके गॉड के पास काम करने वाले आदमी को सुनने का समय नहीं हो सकता है। I am told he, I am told he is a wealthy god. मुझे बताया गया कि वो एक धनी भगवान है, मतलब धनी गॉड है। But if he listen to what I tell him, लेकिन और क्या कह रहा है कि लेकिन अगर वह मेरी बात सुनता है, he will know more than ever, तो वो पहले से कहीं ज़्यादा जान जाएगा। ही लर्न इन केसिंगटन, वह कहाँ सीखा है? वह केसिंगटन में सीखा है। Who said, ऐसा किसने कहा है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा अगेन रॉबर्ट्स हो जाएगा। स्ट्राइफ में वो बात ये सारा बोलता है। Next, waiting and waiting that's what a woman has to do, who speaks, ये कौन कहता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा ए हो जाएगा। ये मेज कहती है स्ट्राइफ में, मतलब वेटिंग एंड वेटिंग, इंतजार कर रहा है, इंतजार कर रहा है, what what a man has to do, यही एक महिला को करना है, इंतज़ार। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, that's capital a white face stony hearted monster who speaks, ये कौन कहता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे अगेन रॉबर्ट्स कहता है स्ट्राइफ में। Okay next, we are not free agent, we are part of a machine, our only business is to see the company earns as much profit as it safely can, who is the speaker, इसका स्पीकर कौन है? मतलब यहाँ क्या कहता है कि we are not free agent, हम एक फ्री एजेंट नहीं है, we are part of a machine, हम एक मशीन का पार्ट हैं, एक हिस्सा हैं। Our only business is to see the company earns as much profit as it safely can, हमारा काम क्या है? हमारा एकमात्र व्यवसाय ये देखना है कि कंपनी सुरक्षित रूप से अधिक रूप से अधिक से अधिक लाभ कमा रही है, लाभ कमाए, ये हमारा काम है। ऐसा किसने कहा है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। ये वैंकलिंग कहता है स्ट्राइफ में। कंपनी की यहाँ पे बात ही हो रही है। War is war, who is the speaker, famous है ये लाइन, वॉर इज वॉर, तो कौन कहता है यहाँ पे? डी इज करेक्ट हो जाएगा, एंथनी कहता है स्ट्राइफ में। एंथनी कौन रहता है? वो ट्रिनाथा कंपनी का मैनेजर रहता है, सॉरी चेयरमैन रहता है। Next, There can only be one master in a house where two men meet the better man will rule. Who is the speaker? ये बात कौन कहता है? यहाँ पे क्या कहता है कि एक घर में केवल एक ही मालिक हो सकता है, जहाँ दो आदमी मिलते हैं वहाँ बेहतर आदमी शासन करेगा। मतलब जहाँ पे एक घर में एक ही मालिक होता है, जहाँ पे दो मालिक बनने वाले आदमी आ जाए तो उसमें जो सबसे बेहतर शासन करेगा वही होगा। ऐसा किसने कहा है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा ए हो जाएगा, एंथनी कहता है स्ट्राइफ में। Next, masters are masters, men are men, yield one demand and they will make it six. They are like Oliver Twist asking for more. If I were in their place I should be the same, but I am not in their place. Who is the speaker? इसका स्पीकर कौन है? कौन कहता है कि मास्टर और मास्टर्स, मतलब मालिक तो मालिक होता है, men are men, yield one's demand and they will make it six, मतलब वो मांग देंगे, वो डिमांड करेंगे और वह इसे छः कर देंगे। They are like Oliver Twist, way Oliver Twist की तरह हैं, आस्किंग फॉर मोर, वे अधिक मांग रहे हैं। यहाँ पे ये कौन कह रहा है? ये भी एंथनी ही कह रहा है, किसको? अपने लेबर्स को कह रहा है कि वह क्या कर रहे हैं, वो ओलिवर ट्विस्ट की तरह हैं, वो अधिक मांग रहे हैं। If I were in their place, अगर मैं उनकी जगह होता, I should be the same, तो मैं भी शायद वही करता, but I am not in their place, लेकिन मैं उनकी जगह नहीं हूँ। कौन कहता है ये बात? तो एंथनी ही कहता है। Okay, next, what seems just to one man sir is injustice to another, who is the speaker? इसका स्पीकर कौन है? वो मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि what seems just to one man, जो सिर्फ एक आदमी को लगता है सर साहब, is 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 injustice to another, तो दूसरे के साथ अन्याय है। कौन कहता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, एडगर कहता है स्ट्राइफ में। Next, a woman dead and the two best man both broken, who is the speaker? इसका स्पीकर कौन है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि महिला मर गई और दो सबसे अच्छे पुरुष दोनों टूट गए हैं। ये बात कौन कहता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा हार्नेस कहती है स्ट्राइफ में। Next, which play made a great sensation specially in parliamentary and official circles according to Galsworthy? तो यहाँ पे क्या कहता है, किस प्ले ने विशेष रूप से संसदीय और आधिकारिक आधिकारिक सर्कल्स, आधिकारिक मतलब ऑफिशियल सर्किल्स सर्कल्स में एक महान सनसनी बना दी है। मतलब कौन सा ऐसा प्ले है जो विशेष रूप से पार्लियामेंट्री ऑफिशियल सर्कल्स को क्या कर दिया है, एक ग्रेट सेंसेशन बना दिया है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे जस्टिस हो जाएगा। Okay, next, James Howe, Walter Howe, Robert Cookson, Wister, Cowley, Falder and Ruth Honeywill are the characters that appears in. ये सारे कैरेक्टर्स किस में आते हैं? तो जस्टिस में ही आते हैं। नेक्स्ट, जल्दी जल्दी करेंगे।
He is twenty three year, uh, sorry, he is 23 years old, weak-willed young man of nervous temperament. He falls in love with Ruth, forges a check to get money to run away with her, and finally gets penal servitude, uh, for 3 years. Whose description is this? यहाँ पे किसका डिस्क्रिप्शन हो रहा है? ओके, मतलब वह 23 साल का कमज़ोर इच्छा शक्ति वाला नर्वस स्वभाव का एक यंग मैन है। वह रुथ के, वह रुथ के प्यार में पड़ जाता है और उसके साथ भागने के लिए पैसे पाने के लिए जाली चेक बनाता है और अंत में क्या होता है, एट द एंड 3 साल के लिए उसे सज़ा मिल जाती है। तो ये किसकी बात कर रहा है? तो फाल्डर की बात कर रहा है। ओके, जस्टिस में। Next, no one will touch him now, never again, he is safe with gentle Jesus. अब उसे कोई नहीं छुएगा, कभी नहीं, दोबारा कभी नहीं। वह अब जेंटल जीसस के मतलब उसके साथ, जेंटल जीसस के साथ सुरक्षित है। ऐसा कौन कहता है? तो कुकसन कहता है। किसके बारे में? फाल्डर के बारे में। Okay, next, A man does not succumb like that, uh, that in a moment if he is a clean mind and habits, he is rotten God. The eyes of a man who can't keep his hands off when there, there is money about. This is the speech of James about. तो यहाँ पे ये ये जो जेम, ये स्पीच किसकी है? जेम्स की है। किसके बारे में है? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? फाल्डर के बारे में है। Okay, next, life's one long temptation who said. ऐसा किसने कहा है? लाइफ्स वन लॉन्ग टेम्पटेशन मतलब जीवन क्या है? एक लंबा प्रलोभन है। किसने कहा है? करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? गैल्सवर्दी ने ही कहा है जस्टिस में। Next, we live in a highly civilized age. हम एक अत्यधिक सभ्य युग, युग और दृष्टि में रहते हैं। And the sight of brutal violence disturbs us in a very strange way. और क्या कह रहे हैं कि हम एक हाईली सिविलाइज्ड एज में रहते हैं और जो, जो sight of brutal violence disturb us in a very strange way. यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि we live in a highly civilized age, हम एक अत्यधिक सभ्य युग में रहते हैं। And the sight of brutal violence disturbs us in a very strange way. और जो एक ब्रूटल वायलेंस है, एक ब्रूटल हिंसा है, वो हमें बड़े अजीब तरीके से क्या करती है, परेशान करती है। Even when we have no personal interest in the matter, भले ही इस मामले में हमारा कोई व्यक्तिगत हित ना हो। But when we it inflicted on a woman whom we love, what then. लेकिन जब हमने इसे एक महिला पर थोप दिया जिसे हम प्यार करते हैं, तो फिर क्या होता है? Where do this line appear, ये लाइनें कहाँ पे आती हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये लाइनें आपकी जस्टिस में आती हैं। Next, Justice is a machine that when someone has once given it the starting push rolls on of itself. Where does this line appear? ये लाइनें कहाँ पे आती हैं? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा जस्टिस में ही आती हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, It's the same with the dogs, मतलब ये कुत्तों के साथ भी ऐसा ही है। If you treat them with kindness they will do anything for you. यदि आप उनका इलाज करते हैं, मतलब ट्रीट यहाँ पे इलाज नहीं होगा, मतलब य-, यदि आप उनके साथ जैसा व्यवहार करते हैं तो वो आपके लिए भी सब कुछ करेंगे। But, but to shut them up alone, लेकिन उन्हें अकेले बंद करने के लिए it only make them savage, तो उन्हें जंगली बना देगा। तो ये लाइनें कहाँ पे आती हैं? तो ये लाइनें भी आपकी जस्टिस में ही आती हैं लाइनें। Okay, next, you can't play fast and loose with morality and hope to go scot free, मतलब आप नैतिकता के साथ तेज और ढीले नहीं खेल सकते हो। If society didn't take care of itself, अगर समाज ने खुद की देखभाल नहीं की है, nobody would the sooner you realise that the better, तो कोई भी, अगर समाज ने खुद की देखभाल नहीं की है तो कोई भी नहीं जितनी जल्दी आपको यह एहसास होगा। ये लाइनें कहाँ पे आती हैं? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे जस्टिस में ही ये लाइनें आती हैं। मतलब यहाँ पे क्या कहना है कि आप नैतिकता के साथ तेज और ढीले नहीं खेल सकते हो। And hope to scot free, and hope to go scot free, और फ्री होने की उम्मीद करते हो। अगर समाज ने खुद की देखभाल नहीं की तो कोई भी नहीं है जितनी जल्दी आपको यह एहसास होगा। ये लाइनें आपकी जस्टिस में आती हैं। एंड लास्ट क्वेश्चन है आज का, Hillcrist who knows where things and when they begins. Hillcrist जो नहीं जानता कि चीज़ें कब शुरू होती हैं। In which play of Galsworthy do this statement appear? ये लाइनें कहाँ पे आती हैं? तो ये लाइनें आपकी द स्किन गेम में आती हैं। ओके, सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा बी हो जाएगा, स्किन गेम। यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि हिलक्रिस्ट कौन जानता है कि चीज़ें कब शुरू होती है कब ख़त्म होती हैं। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा स्किन गेम। ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें 60 क्वेश्चन ही रहने देते हैं, और भी क्वेश्चन है तो हम नेक्स्ट वीडियो में इसको देखेंगे, पढ़ेंगे। ओके, आप लोग, आप लोग ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा, आपने इसमें से कितने क्वेश्चन सही किए हैं गैल्सवर्दी का। अब तक तो तैयारी लगभग सबकी हो गई होगी, इतना टाइम आप लोग को मिल गया तो तैयारी तो लगभग सबकी हो गई होगी। तो आप लोग ज़रूर अपना बताइएगा स्कोर कि आपका स्कोर कितना आया, 60 क्वेश्चन में गैल्सवर्दी का आपने कितना क्वेश्चन सही किया है। ओके, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो लेंदी हो गई है क्योंकि 60 क्वेश्चन कराना था और इसमें क्वेश्चन भी बहुत लेंदी थे, तो वीडियो लेंदी भी हो गई है। ओके स्टूडेंट्स, इसका पीडीएफ चाहिए तो आप Hina English classes से, टेलीग्राम पे Hina English classes से ज्वाइन हो सकते हैं। Okay, thank you, thank you for watching.